हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10study पर। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बेहतर होंगे और अपना तैयारी ज़ोर शोर से कर रहे होंगे। आप लोगों का एग्ज़ाम नज़दीक है तो तैयारी तो लाजमी बनता ही है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, जो कि सीधे सीधे आपके एग्जामिनेशन में आएंगे। इस वीडियो से मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। ठीक है, मैंने पिछले साल भी क्वेश्चंस कराया था, हालांकि पिछले साल बहुत कम ही क्वेश्चन करा पाया था, लेकिन उसमें से भी मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आए थे। और आप लोगों को पता है कि पचास प्रतिशत ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव जितने भी क्वेश्चंस होंगे सारा क्वेश्चंस हम लोग इस चैनल पर कवर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। लेकिन एक बात कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्किल में भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि सभी बच्चे इसका फ़ायदा उठा पाए और अपने एग्ज़ाम में मैक्सिमम मार्क्स ला पाए। हम लोग किस तरीके से पढ़ाई करने वाले हैं, देखिए ऑब्जेक्टिव बेस्ड हम लोग तैयारी करने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव बेस्ड मीन्स क्या कि आपके एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव का वेटेज ज़्यादा रहता है, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि जितने से जितने ज़्यादा ऑब्जेक्टिव हो, एमसीक्यू हो, वो हम लोग कवर कर पाएँ। ठीक है, वन लाइनर फॉर्मेट में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न से। पहला प्रश्न कह रहा है कि लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है। यदि आप लोग तैयारी कर रहे होंगे तो क्वेश्चंस बैंक या फिर प्रीवियस क्वेश्चन देखा होगा तो बहुत बड़े क्वेश्चंस पूछे गए हैं। और आप लोगों को पता होना चाहिए कि पी वाई क्यू क्वेश्चंस जो होता है वो एग्जामिनेशन में मैक्सिमम पूछे जाते हैं। तो सलाह तो यही रहेगी कि आप यदि सेल्फ स्टडी करते हैं तो पी वाई क्यू ज़रूर करें। ठीक है, इसका हम लोग आंसर देखते हैं कि लघु पथन के समय क्या होता है कि परिपथ में विद्युत धारा के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सबसे पहले यहाँ पर टर्म आता है लघु पथन। आखिर लघु पथन होता क्या है? तो देखिए होता क्या है कि हमारे घरों में जो वायरिंग की जाती है उसमें विद्युत में तार होता है और उदासीन तार होता है। कभी कभार क्या होता है कि तार के ऊपर जो कवर होता है रबर का, वह किसी कारणवश खराब हो जाता है, जिससे क्या होता है कि विद्युत में तार और उदासीन तार जो होता है वो एक दूसरे से जुड़ जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि उदासीन तार का तो प्रतिरोध ऑलरेडी कम होता ही है, जिससे क्या होता है उदासीन तार से विद्युत धारा का प्रवाह होने लगता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में विद्युत धारा का प्रवाह होने लगता है, जिसके कारण क्या होता है कि घर में जितने भी उपकरण लगे होते हैं वो सारा का सारा उपकरण क्या हो जाता है, जल जाता है। ठीक है, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लघु पथन। यानी कि हम इस तरीके से कह सकते हैं कि विद्युत में जो तार होता है वो और उदासीन तार एक दूसरे के संपर्क में आने के कारण क्या होता है, उससे विद्युत धारा का अचानक प्रवाह होने लगता है, यानी कि तेज़ी से होने लगता है, ज़्यादा होने लगता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, लघु पथन कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन कहा गया है कि लघु पथन के समय परिपथ विद्युत धारा का मान क्या होता है। तो लाजमी सी बात है, जब दोनों तार एक दूसरे से कनेक्ट होंगे तो धारा का मान ज़्यादा बढ़ेगा, यानी कि विद्युत धारा का वैल्यू क्या हो जाएगा, विद्युत धारा का मान काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा।
ठीक है, विद्युत धारा का वैल्यू क्या हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम हैं? देखिए, प्रकाश के परावर्तन के अगर हम नियमों की बात करें तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं। ठीक है, कौन कौन से नियम हैं? तो देखिए, आपको यहाँ पर पिक दिख रहा होगा, यहाँ पर मैंने एक मिरर लिया है। ये क्या है, एक मिरर है। ठीक है, मिरर के ऊपर मान लीजिए कि मैंने इस तरीके से लाइट को इंसिडेंट कराया तो रिफ्लेक्ट होने के बाद ऐसे चला जाता है। ठीक है, हम जानते हैं कि मिरर का प्रकृति होता है, दर्पण का प्रकृति होता है कि दर्पण पर यदि हम कोई भी प्रकाश की किरण को आपतित कराते हैं तो वह क्या हो जाएगा, परावर्तित कर देगा। ठीक है, और रूल क्या कहता है कि इसमें जो आपतित किरण होती है ये और परावर्तित किरण होती है ये, और अगर इस आपतन बिंदु पर अगर हम ये अभिलंब डालें तो तीनों क्या होते हैं, एक ही तल में होता है। यानी फर्स्ट रूल क्या कहता है, फर्स्ट रूल तो ये कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों क्या होते हैं, एक ही तल में होते हैं। ठीक है, उसके बाद सेकंड क्या है कि ये जो इंसिडेंट एंगल बन रहा है, आपतित कोण बन रहा है, आपतन कोण बन रहा है, और ये जो रिफ्लेक्टेड एंगल बन रहा है यानी कि परावर्तन कोण बन रहा है, ये दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। यानी कि angle I is equal to क्या होता है, एंगल आर होता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम निकल कर के आ रहे हैं, दो नियम। एक तो आ रहा है कि angle I is equal to angle R, और दूसरा क्या आ रहा है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। सब्जेक्टिव टाइप में भी ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आप इसको ज़रूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध क्या होगा? देखिए फ्रेंड्स, न्यूमेरिकल के लिए आप लोगों को चिंता नहीं करनी है, क्योंकि जब एग्जाम नज़दीक आएगा तो हम कोशिश करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि हम वीडियो लेकर के ही आएंगे आप लोगों के लिए न्यूमेरिकल बेस्ड स्पेशल क्वेश्चन का। ठीक है, जिसमें आपके एग्जामिनेशन में एक भी न्यूमेरिकल नहीं छूटेगा। चलिए फिलहाल हम लोग इसके क्वेश्चन कर लेते हैं। आपने ओम्स लॉ पढ़ा होगा, ओम्स लॉ के अनुसार आपने पढ़ा होगा V is equal to क्या होता है, I R होता है, पढ़ा होगा। ठीक है, यहाँ पर पूछा जा रहा है प्रतिरोध, यहाँ पर दिया क्या क्या गया है, हमारा वोल्ट दे दिया गया है, कितना, 220, एक मिनट, 200 वोल्ट कितना दे दिया गया है, 220 वोल्ट। ठीक है, करंट इलेक्ट्रिसिटी कितना दे दिया गया है, 2 एम्पियर। पूछ क्या रहा है हमसे, रेसिस्टेंस पूछ रहा है। ठीक है, फार्मूला तो आप ये जानते ही हैं, तो फार्मूला पर लगा दीजिए। वी है 220 वोल्ट, तो वी के स्थान पर रख दीजिए 220 इज इक्वल टू आई कितना है, 2 एम्पियर इंटू आर। जब इसको इससे डिवाइड कीजिएगा तो कितने टाइम्स जाएगा, 110 टाइम्स चला जाएगा। ठीक है, तो आर इज इक्वल टू कितना हो गया, 110 ओम हो गया आंसर। ठीक है, तो कितना धारा प्रवाहित होगा फिलामेंट से, 110 ओम का प्रतिरोध क्या होगा, प्रवाहित होगा।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक किलोवाट घंटा का मान कितना होता है। तो सबसे पहले आपको तो ये पता होना चाहिए एक किलोवाट घंटा आखिर है क्या। देखिए किलोवाट घंटा जो होता है यह व्यावसायिक ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक है, ठीक है। जब बड़े पैमाने पर हम लोग विद्युत ऊर्जा का यूज़ करते हैं किसी भी व्यवसाय के रूप में, ठीक है, तो वहाँ पर जो हम लोगों का मेजरमेंट किया जाता है करंट इलेक्ट्रिसिटी की शक्ति को, पावर को, तो कैसे किया जाता है, किलोवाट घंटा में किया जाता है, ठीक है। तो इसका वैल्यू पता करने के लिए हम लोग को ये पता होना चाहिए कि वाट आवर यानी एक वाट आवर का वैल्यू कितना होता है, ठीक है। तो कभी भी अगर एक वाट आवर का वैल्यू आपसे पूछे तो याद रखिएगा एक, एक वाट आवर का वैल्यू होता है छत्तीस सौ जूल। क्या होता है, छत्तीस सौ जूल, याद रहेगा। चलिए अब यहाँ पर एक किलो वाट आवर कह रहा है तो किलो का वैल्यू क्या होता है, हज़ार होता है। जब किलो अगर ऐड कर देगा इसमें तो आप भी किलो ऐड कर दीजिए। एक किलो वाट यदि पूछ रहा है तो कितना हो गया, छत्तीस सौ जूल, और किलो का वैल्यू होता है थाउजेंड, मल्टीप्लाई कर दीजिए थाउजेंड से। जब मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना होगा, छत्तीस और दो शून्य यहाँ और तीन शून्य यहाँ के, यानी कि छत्तीस पर पाँच शून्य, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच, यही होगा छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच। तो एक किलो वाट आवर का वैल्यू कितना होता है, छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको हम रफ करते हैं। क्या निकल कर आया था, एक किलो वाट आवर का वैल्यू आया था छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच जूल, ठीक है। अब एग्ज़ाम में एक चीज़ और कर दिया जाता है, क्या कर दिया जाता है कि जो छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच जूल है इसको कुछ इस टर्म में लिखा जाता है, छत्तीस गुने दस पर पाँच। अगर हम इसको दस से गुना कर दें और दस से भाग कर दें तो कोई दिक्कत होगा क्या, नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जानते हैं दस दस कट के एक हो जाएगा, एक हो जाएगा मतलब एक से अगर किसी चीज़ को गुना करते हैं तो उसके वैल्यू में कोई चेंजिंग नहीं आती है, ठीक है। तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, देखिए ये यहाँ पर दस पर पावर पाँच और दस पर पावर यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक है। हम जानते हैं कि अगर आधार बराबर होता है तो पावर क्या होता है, जुट जाता है। और यहाँ छत्तीस के नीचे यानी कि टोटल के नीचे यहाँ पर हमने हंड्रेड से सॉरी टेन से क्या क्या डिवाइड करा है तो ये कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा, three point six into ten to the power five plus ये वन कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। तो याद रखिएगा दोनों में से कोई भी आपसे पूछ सकता है। तो एक किलो वाट आवर का वैल्यू आप ये याद रखिए और ये याद रखिए, दोनों याद रखिए। हो सकता है आपसे ऐसे पूछ ले, ऑप्शन में दे दे कि छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच, तो उस समय भी कन्फ्यूज़न होगा, तो दोनों याद रखिएगा। एक किलो वाट आवर का वैल्यू कितना होता है, छत्तीस गुने दस पर पावर पाँच, और एक किलो वाट आवर घंट यानी एक किलोवाट आवर का वैल्यू कितना हो जाएगा, या तो छत्तीस गुना दस पर पावर पाँच देगा या नहीं तो तीन दशमलव छः गुने दस पर पावर छः देगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विभवांतर का ऐसे मात्रक क्या होता है। ठीक है, तो देखिए विभव का पूछे, ठीक है, किसका, या आपसे विभव का पूछ ले या फिर आपसे विभवांतर का पूछ ले, दोनों का ऐसा यूनिट क्या हो जाएगा, वोल्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वोल्ट। और वोल्ट को हम लोग किससे इंडिकेट करते हैं, वी से इंडिकेट करते हैं। ठीक, इसी में और भी क्वेश्चन का ऐसा ही मात्रक पूछा जाता है, जैसे करंट इलेक्ट्रिसिटी का पूछ ले, ठीक है, करंट इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत धारा का, तो याद रखिएगा विद्युत धारा का ऐसा मात्रक एम्पियर होता है। विभव का पूछ ले या विभवांतर का पूछ ले, क्या जाएगा, वोल्ट जाएगा आंसर। ठीक है, प्रतिरोध का पूछ ले, क्या जाएगा, ओम जाएगा आंसर। ठीक है, फिर पूछ ले व्यावसायिक ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, तो अभी जस्ट मैंने बताया क्या होता है, किलोवाट आवर होता है। तो इस तरीके के जितने भी ऐसा यूनिट होते हैं वो सारे ऐसा यूनिट आप लोग याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है sodium carbonate, sodium bicarbonate, gypsum, plaster of Paris और विरंजक चूर्ण का और नमक का अनुसूत्र लिखें। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये तो कम से कम आपको याद कर ही लेनी है, केमिस्ट्री में केमिकल फार्मूला एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। तो मैंने यहाँ पर सिलेक्टेड रासायनिक पदार्थों का अनुसूत्र यहाँ पर लिखा है ताकि आप लोगों को आसानी हो, इससे बाहर आपके एग्जामिनेशन में नहीं पूछेगा। हम बात कर लेते हैं सोडियम कार्बोनेट का। तो सोडियम कार्बोनेट का क्या होता है, N A two C O three होता है। ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट का क्या होगा, बस इसमें क्या कर देना है, एन ए एच टू को हटा के एच ऐड कर देनी है, ठीक है, और सी ओ थ्री कर देनी है, N H C O three. Gypsum का पूछ रहा है तो जिप्सम का क्या होता है, कैल्शियम सल्फेट होता है, क्या हो जाएगा, सी ए एस ओ फोर हो जाएगा। ओके, उसके बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है, तो देखिए जिप्सम को गर्म करने के बाद ही प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होता है, तो C S O four into two H two होता है इसका वैल्यू, ठीक है, टू एच टू ओ। और जब इसको गर्म करेंगे तो इसमें क्या होगा, पानी गायब हो जाएगा, तो क्या निकल कर क्या आ जाएगा, C A S O four into half H two O, क्या हो जाएगा, हाफ एच टू ओ। ठीक है, याद रहेगा। चलिए उसके बाद आपसे पूछेगा विरंजक चूर्ण, तो याद रखिए विरंजक चूर्ण का होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, तो C A O C L two. ठीक है, यह हो गया विरंजक चूर्ण का। और नमक का तो आप लोगों को पता ही है, सोडियम क्लोराइड यानी कि एन ए सी एल। तो ये केमिकल फार्मूला मैंने यहाँ पर जितना भी रासायनिक नाम लिखा है इस सब का केमिकल फार्मूला आपको याद होना चाहिए। मैं यहाँ पर एक चार्ट बना देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि याद करने में आसान हो। देखिए बहुत सारे केमिकल फार्मूला दिया हुआ है तो उतना याद करना मुश्किल है, ठीक है, कम समय है तो कम समय में हम लोग हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करनी है। तो इस प्रश्न को आप लोग ज़रूर से ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि पिछले साल का यदि आप प्रश्न उठाते हैं तो सेकंड शिफ्ट में सीधे सीधे इससे क्वेश्चन पूछा गया था।
अगला प्रश्न है कि इसमें अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। देखिए रिप्रोडक्शन की बात करें तो रिप्रोडक्शन वह मेथड है जिसके द्वारा क्या किया जाता है, कोई भी जीव अपने जैसे संतति को उत्पन्न करता है। ठीक है, रिप्रोडक्शन की दो विधियाँ होती हैं। रिप्रोडक्शन के कितने टाइप्स हैं? दो टाइप्स हैं। ठीक है, एक तो हो जाता है आपका सेक्सुअल और एक हो जाता है असेक्सुअल। सेक्सुअल मतलब क्या हो जाएगा? लैंगिक प्रजनन, जिसमें दो जीव की भागीदारी आवश्यक होती है, यानी कि नर और मादा प्रजनन अंग इसमें भाग लेते हैं। ठीक है, और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, एक ही जीव खंडित होकर के नए जीव उत्पन्न करते हैं, यानी नए संतति को उत्पन्न करते हैं। तो अलैंगिक प्रजनन में एक टाइप होता है मुकुलन। ठीक है, कौन सा? मुकुलन, इंग्लिश में बडिंग बोलते हैं उसको, यानी शरीर से बड का विकास होता है, मुकुल का विकास होता है, और जब स्वतंत्र जीवन यापन करने लायक हो जाता है तो वह क्या करता है, जनक के शरीर को छोड़ करके स्वतंत्र जीवन यापन करता है। तो इसमें पूछा जा रहा है किस किसमें होता है। ठीक है, तो आप एक याद रखेंगे हाइड्रा और एक याद रखेंगे यीस्ट। आपको यहाँ पर पिक दिख रहा होगा, ये हो गया आपका हाइड्रा, ठीक है, और ये जो हो गया आपका क्या हो गया, यीस्ट हो गया। ठीक है, याद रखेंगे एक हाइड्रा और एक यीस्ट, इन दोनों में क्या होता है, मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है। आप देख रहे होंगे ये हाइड्रा का जो शरीर है यहाँ पर इससे मुकुल निकल रहा है। ठीक है, ये मुकुल है जो धीरे धीरे विकसित करेगा और जब यह स्वतंत्र जीवन यापन करने लायक हो जाएगा तो यह अपने जनक के शरीर को छोड़ देगा। ठीक है, यहाँ पर भी देखिए नंबर फर्स्ट में क्या है, एक यीस्ट का पिक है। ठीक है, जिससे क्या है, मुकुल निकल रहा है। यहाँ पर देखिएगा ये मुकुल निकला, फिर ये मुकुल धीरे धीरे क्या करेगा, विकसित होगा, और जब पूर्ण रूप में विकसित हो जाएगा तो फोर्थ स्टेज में जो जनक का शरीर है इसको छोड़ करके स्वतंत्र जीवन यापन करना चालू कर देगा। ठीक है, तो याद रखेंगे एक तो हो जाएगा आपका हाइड्रा जिसमें मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है, ठीक है, और एक हो जाएगा यीस्ट, ठीक है, जिसमें मुकुलन के द्वारा प्रजनन होता है। दोनों याद रखिएगा। अमीबा में किस प्रकार का प्रजनन होता है, अगर आपसे पूछ ले कि अमीबा में किस प्रकार का प्रजनन होता है तो याद रखिएगा अमीबा में द्विखंडन की विधि पाई जाती है, यानी कि अलैंगिक प्रजनन की द्विखंडन विधि पाई जाती है अमीबा में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि परागकोश में क्या पाया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि परागकोश है क्या। आपने यदि प्लांट रिप्रोडक्शन पढ़ा होगा तो प्लांट रिप्रोडक्शन में जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रक्रिया होती है, यानी लैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया होती है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि पौधे का जो मुख्य प्रजनन अंग है वह क्या है, फूल है, यानी कि पुष्प। ठीक है, फूल में दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है आपका जायांग, ठीक है, एक क्या होता है, जायांग होता है, और एक क्या होता है, पुमंग होता है। ठीक है, ये जो जायांग है यह फीमेल पार्ट होता है और ये जो पुमंग है यह मेल पार्ट होता है। ठीक है, जायांग को स्त्री केसर भी बोलते हैं और पुमंग को पुंकेसर भी बोलते हैं, याद रखिएगा। जायांग को तीन भाग में डिवाइड किया गया है, जायांग का तीन भाग होता है। ठीक है, एक तो होता है स्टिग्मा, ठीक है, स्टिग्मा जिसको हम लोग वर्तिकाग्र कहते हैं, एक होता है स्टाइल जिसको वर्तिका कहते हैं, और एक होता है ओवरी, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, अंडाशय बोलते हैं। यानी कि वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय, ये हो गए फीमेल के तीन पार्ट, यानी कि जयांग का तीन पार्ट। याद रखिएगा, पार्ट भी एग्जामिनेशन में कभी पूछ लेता है। अगर हम मेल पार्ट की बात करें तो मेल पार्ट हो गया आपका पुमंग। पुमंग को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक तो हो जाएगा आपका परागकोश, ठीक है, और दूसरा क्या हो जाएगा आपका तंतु। क्या हो जाएगा, तंतु। तो आपसे ये पूछ रहा है कि परागकोश में क्या होता है, तो देखिए ये आपका मेल पार्ट है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो पार्ट दिख रहा है ये होता है तंतु, और ये पार्ट जो आप देख रहे हैं ये होता है परागकोश, ठीक है। अगर इस वाले पार्ट को हम लोग जूम करके काटें तो इस तरीके का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। और आप देख रहे हैं कि ये क्या है, परागकोश है, और परागकोश में यहाँ पर आपको छोटे-छोटे दाने देखने को मिल रहे होंगे। ये जो है छोटा-छोटा दाना देखने को मिल रहा होगा। ये क्या होता है, तो परागकोश में जो छोटा-छोटा दाना पाया जाता है इसको कहा जाता है परागकण। क्या कहा जाता है, परागकण। और यही परागकण जो होता है मेल गैमेट कहलाता है। क्या कहलाता है, मेल गैमेट कहलाता है, यानी कि नर युग्मक कहलाता है, ठीक है। और फीमेल गैमेट किसे बोलेंगे, मेल गैमेट तो हो गया परागकण, और फीमेल गैमेट हो जाएगा ओवा, जिसको अंडाणु कहते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा क्वेश्चन में कहा गया परागकोश में क्या पाया जाता है, तो क्या जवाब हो जाएगा इसका आंसर, परागकण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, परागकण। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है ग्वाइटर या घेंघा या गलगंड रोग किसकी कमी से होता है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ग्वाइटर, घेंघा या गलगंड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो इससे प्रभावित होने वाला अंग है गला। गले में एक ग्रंथि पाई जाती है जिसका नाम है थायराइड। क्या नाम है, थायराइड ग्रंथि, ठीक है। थायराइड ग्रंथि से स्रावित होने वाला एक हार्मोन है जिसका नाम है थायरोक्सिन। क्या नाम है, थायरोक्सिन। थायरोक्सिन हार्मोन का स्राव होता है किससे, थायराइड ग्रंथि से। अब अगर मान लीजिए कि कभी कभार क्या होता है कि थायराइड ग्रंथि थायरोक्सिन का स्राव नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? होता क्या है कि हमारे शरीर में यदि आयोडीन की मात्रा कम हो जाती है, ठीक है, किसकी मात्रा, आयोडीन की मात्रा कम हो जाती है, तो फिर थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होता है, क्योंकि आयोडीन जो है थायरोक्सिन के निर्माण के लिए अनिवार्य है। थायरोक्सिन स्राव तभी होगा जब हमारे शरीर में आयोडीन की मात्रा होगी। अब आयोडीन की मात्रा हमारे शरीर में नहीं है तो थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होगा, जिसके कारण क्या होता है कि पीयूष ग्रंथि जो होता है थायराइड ग्रंथि पर अतिरिक्त प्रेशर देता है थायराइड थायरोक्सिन के सेक्रेशन के लिए, जिसके कारण क्या होता है थायराइड ग्रंथि का आकार बड़ा हो जाता है। और चूँकि थायराइड ग्रंथि का आकार बड़ा हो जाता है तो गला जो होता है, गला का जो आगे वाला भाग होता है वो फूल जाता है, ठीक है, जिसमें सूजन आ जाता है। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्वाइटर या फिर घेघा रोग बोलते हैं।
ठीक है, तो क्वेश्चन में क्या कहा गया कि गॉइटर या घेघा या गलगंड रोग किसकी कमी से होता है? तो बेसिकली ये जो हो रहा है आयोडीन की कमी से। किसकी कमी से? आयोडीन की कमी से, क्योंकि आयोडीन नहीं है हमारे शरीर में, आयोडीन नहीं है तो थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होगा, और थायरोक्सिन का निर्माण नहीं होगा तो थायराइड ग्रंथि पर अतिरिक्त दबाव पड़ेगा, जिसके कारण थायराइड ग्रंथि का आकार बड़ा हो जाता है। और कौन सा रोग कहलाता है? घेघा रोग कहलाएगा या गॉइटर रोग कहलाएगा या फिर गलगंड कहलाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये जो थायराइड ग्रंथि होता है, ठीक है, वो हमारे गले में पाया जाता है और उसका स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का होता है। ठीक है, और इसके चारे कोने पर और एक ग्रंथि होती है जिसका नाम होता है क्या? पाराथायराइड। क्या नाम है उसका? पाराथायराइड ग्रंथि। ठीक है, पाराथायराइड बोलते हैं। पाराथायराइड ग्रंथि का काम क्या है कि यह शरीर में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है। किसकी मात्रा को नियंत्रित करेगा? कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करेगा। अगर शरीर में पाराथायराइड ग्रंथि की सक्रियता कम है, यानी इससे जो केमिकल का सिक्रेशन होता है वह नहीं हो रहा है, तो शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाएगी और हड्डियों में छिद्र होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, और हड्डियों में छिद्र होना क्या कहलाता है? ऑस्टियोपोरोसिस कहलाता है। क्या कहलाता है? ऑस्टियोपोरोसिस कहलाएगा। ऑस्टियोपोरोसिस रोग क्यों होता है? हड्डियों में छिद्र होने के कारण या हड्डियां कमज़ोर होने के कारण। हड्डियों में छिद्र क्यों होगा और हड्डियां कमज़ोर क्यों होगा? क्योंकि शरीर में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाएगी। कैल्शियम की मात्रा कम क्यों हुई? क्योंकि पाराथायराइड ग्रंथि काम करना बंद कर दिया। पाराथायराइड ग्रंथि काम करना बंद कर दिया तो कैल्शियम की मात्रा जो होता है उसका नियंत्रण नहीं हो पाएगा। हम कितना भी कैल्शियम युक्त खाद्य पदार्थ ग्रहण कर लें या फिर टैबलेट्स का यूज कर लें, कैल्शियम का लेवल मेंटेन होगा ही नहीं हमारे शरीर में, जिसके कारण अस्थियाँ कमज़ोर हो जाएगी, दांत कमज़ोर हो जाएंगे और उनमें क्षरण होना चालू हो जाएगा। आकाश का रंग नीला किस घटना का परिणाम है? तो देखिए, आकाश का रंग नीला कहे, ठीक है, या फिर आपसे ये भी पूछ लेगा कि डूबता हुआ सूर्य या फिर उगता हुआ सूर्य लाल क्यों दिखाई देता है, या फिर खतरे का निशान लाल क्यों होता है। तो इस सब का आंसर क्या हो जाएगा? प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रकाश का प्रकीर्णन। देखिए होता क्या है प्रकाश के प्रकीर्णन में, जब आप लोगों ने पढ़ा होगा डिस्पर्सन ऑफ लाइट, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, तो आपने पढ़ा होगा कि यदि किसी प्रिज्म से अगर श्वेत प्रकाश को गुजारा जाता है तो वह सात रंगों में क्या हो जाता है? डिवाइड हो जाता है। ठीक है, सात रंगों में सबसे ऊपर होता है रेड। अगर इस, अगर एक पट्टी प्राप्त होती है इसको बोलते हैं स्पेक्ट्रम, तो सबसे ऊपर होता है रेड और सबसे नीचे क्या हो जाएगा? बैगनी। ठीक है, सबसे ऊपर रेड, सबसे नीचे बैगनी। तो इसको क्या बोलते हैं? विबजियोर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विबजियोर, मतलब violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। तो ये जो रेड है इसका तरंग दैर्घ्य सबसे ज़्यादा होता है। क्या होगा? तरंग दैर्घ्य जो होता है इसका सबसे ज़्यादा और इसका क्या होता है? सबसे कम होता है। एक ट्रिक बता रहा हूँ, याद रखिएगा, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
चूँकि लाल रंग का तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होता है तो इसके पास शक्ति ज़्यादा है तो यह कम गिरेगा, यानी कम झुकेगा। तो लाल रंग का प्रकीर्णन बहुत कम होता है, जिससे कारण यह दूरी तक जाता है। इसीलिए खतरे का निशान भी लाल कलर का यूज किया जाता है ताकि यह दूर से ही प्रेक्षक को दिखाई दे, ठीक है। और सूर्य सूर्यास्त और सूर्योदय के समय भी रेड कलर का दिखाई देता है, क्योंकि वहाँ से यानी सूर्य से सिर्फ लाल कलर ही हमारी आंखों तक पहुँच पाता है, बाद में कि सारा कलर ऊपर ही क्या हो जाता है, प्रकीर्णित हो जाता है। याद रखिएगा लाल रंग का सिर्फ और सिर्फ तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होता है, बाद में कुछ भी पूछें तो कम होगा, जैसे अपवर्तनांक कह ले या फिर प्रकीर्णन कह ले, यह सारा का सारा क्या होता है, कम होता है। याद रखिएगा यह तरीका है याद रखने का कि लाल रंग का सिर्फ और सिर्फ तरंग दैर्घ्य ज़्यादा होगा, बाद में कि कुछ भी कह ले तो आप क्या करेंगे, कम आंसर करेंगे, ठीक है। बैगनी का तरंग दैर्घ्य कम होता है, बाद में कि सब चीज़ ज़्यादा होता है, यानी कि तरंग दैर्घ्य कम हो गया, लेकिन अगर अपवर्तनांक पूछ ले तो ज़्यादा होता है, या फिर प्रकीर्णन पूछ ले तो भी क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि सारा पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाले धातु तथा अधातु का नाम लिखें। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, सारे प्रश्न मैंने जो इंक्लूड किए हैं वो सारा इंपॉर्टेंट करंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए धातु की बात कर लें, जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होता है, तो धातु कौन हो जाएगा आपका, धातु हो जाएगा आपका पारा। क्या हो जाएगा, पारा, जिसका संकेत होता है एच जी, ठीक है, हाइड्राइड जायरम बोलते हैं, इसका लैटिन नाम है। अधातु क्या हो जाएगा, तो याद रखिएगा अधातु जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ब्रोमीन। क्या हो जाएगा, ब्रोमीन। संकेत क्या है इसका, तो संकेत है इसका बी आर. याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। अगर पूछ ले कि कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाली धातु कौन सी है, तो पारा टेक आउट करेंगे, और यदि अधातु पूछ ले तो क्या टेक आउट करेंगे, ब्रोमीन। उल्टा पुल्टा मत कीजिएगा, है ना। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम के नियम का गणितीय मान क्या होता है। तो देखिए ओम चाचा ने एक नियम दिया था, है ना। क्या नियम दिया था कि यदि कोई भी चालक तार है, ठीक है, यदि कोई चालक तार है और इसको अगर हम बैटरी से कनेक्ट करते हैं, किससे, बैटरी से कनेक्ट करते हैं, ठीक है, और जब इससे हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी प्रवाहित करेंगे तो करंट इलेक्ट्रिसिटी इधर की ओर जाएगा, ठीक है ना। तो ये जो ये सिरा है और ये सिरा है, दोनों सिरों पर क्या होगा, विभवांतर उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा, विभवांतर उत्पन्न होगा। तो कहने का मतलब यह है कि ओम ने क्या कहा था कि अगर कोई भी विद्युत परिपथ है और ये अगर उसमें एक चालक तार है तो चालक तार के अगर फिजिकल स्टेट में कोई चेंजिंग ना किया जाए, भौतिक अवस्था में कोई परिवर्तन ना किया जाए, खास करके किसमें, ताप में, ठीक है, ताप में अगर कोई परिवर्तन ना किया जाए तो इससे प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा है ना, विद्युत धारा किसके समानुपाती होगा, दोनों चालक के सिरे पर उत्पन्न विभवांतर के, ठीक है। यानी कि चालक तार के भौतिक अवस्था खास करके ताप में कोई परिवर्तन ना किया जाए तो चालक के दोनों सिरों पर उत्पन्न विभवांतर विद्युत धारा के क्या होगा, समानुपाती होगा, ठीक है। यदि समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो एक कांस्टेंट वैल्यू आ जाता है आर आई, यानी कि V is equal to क्या हो जाएगा, आर आई। इससे तीन फार्मूला निकलता है, याद रखिएगा, ठीक है। क्या, V is equal to R I, यदि आर को इधर छोड़ देते हैं, आई इधर ले आते हैं तो V is equal to I is equal to R, एक ये निकल करके आ गया, ठीक है, ये रेसिस्टेंस का निकल करके आ गया। और यदि आई को ही छोड़ देते हैं तो V is equal to V upon R is equal to I, तो ये तीन फार्मूला निकलता है। तीनों का तीनों फार्मूला आप याद रखेंगे। तो क्वेश्चन कहा गया ओम के नियम का गणितीय मान क्या होता है, तो ओम के नियम का गणितीय मान क्या हो जाएगा, V is equal to I R, ठीक है, V is equal to क्या हो जाएगा, आई आर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दीर्घ दृष्टि दोष का निवारण किस लेंस के द्वारा किया जाता है। तो देखिए दृष्टि दोष जो होते हैं हमारे आँख में बहुत सारे प्रकार के होते हैं, ठीक है। हमारा जो सिलेबस है उसमें तीन प्रकार का पढ़ना है, दीर्घ दृष्टि दोष, और एक हो जाएगा आपका निकट दृष्टि दोष, ठीक है, और एक हो जाएगा जड़ा दृष्टि दोष, ठीक है। तो दीर्घ दृष्टि दोष क्या होता है, तो देखिए दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन नज़दीक की वस्तु नहीं दिखाई देती है, उल्टा होता है। निकट दृष्टि दोष में क्या होगा, निकट की वस्तु अच्छे से दिखाई देगी, ठीक है, लेकिन दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। ऐसा क्यों होता है, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा, हम इस पर एक वीडियो बना देंगे, ठीक है। और एक होता है ज़रा दृष्टि दोष। ज़रा दृष्टि दोष में क्या होता है कि ना तो दूर की दिखाई देती है और ना ही नज़दीकी वस्तु दिखाई देती है। तो कहा क्या है कि यदि किसी व्यक्ति में दीर्घ दृष्टि दोष हो जाए, ठीक है, तो उसके निवारण के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए दीर्घ यानी कि दूर दृष्टि दोष और एक हो गया निकट दृष्टि दोष, दोनों बता देते हैं। दूर में अगर आप दो वर्ड को पढ़ेंगे तो दो में ऊ आ रहा है, क्या आ रहा है, ऊ आ रहा है, दू में क्या आ रहा है, ऊ आ रहा है, तो ऊ से याद रखिएगा उत्तल लेंस। कौन सा लेंस, उत्तल लेंस। यानी कि दूरदृष्टि दोष के निवारण के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है, उत्तल। और लेंस तो दो ही प्रकार के, उत्तल या अवतल। निकट दृष्टि दोष के लिए कौन सा, अवतल। कौन सा, अवतल। लेकिन जब जड़ा कह लेगा, ठीक है, जड़ा दृष्टि दोष कहलेगा, तब तो गड़बड़ हो गई ना बात, तब क्या होगा, तो क्या किया जाता है, दोनों लेंस को मिला करके एक लेंस तैयार किया जाता है जिसे बोलते हैं बाईफोकल या फिर द्विफोकसी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, द्विफोकसी लेंस बोलते हैं या फिर इंग्लिश में बाईफोकल लेंस बोलते हैं। तो दूरदृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस का, निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस का और जरा दृष्टि दोष के लिए द्विफोकसी लेंस का। एक और प्रश्न पूछा जाता है कि सुस्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी कितनी होती है। तो जब न्यूनतम पूछ लेगा तो याद रखिएगा न्यूनतम कितना हो जाएगा, 25 सेंटीमीटर। याद रखिए, यानी कम से कम 25 सेंटीमीटर की दूर रखी वस्तु को देख सकते हैं। और अधिकतम कितना, तो मैक्सिमम कितना हो जाएगा, तो याद रखिएगा अनंत। आपका क्षमता, आप जहाँ तक देख लो, आपकी मर्जी, आपका आँख है, ठीक है। आप अनंत जहाँ तक चाहो वहाँ तक देख सकते हो, लेकिन न्यूनतम दूरी जो है वह 25 सेंटीमीटर है, यानी कि स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर और अधिकतम दूरी अनंत होती है। तो चाप की माप किस उपकरण के द्वारा की जाती है? तो देखिए रक्तचाप होता क्या है, देखिए हमारे शरीर में ब्लड के सर्कुलेशन के लिए बहुत सारी कोशिकाएं हैं, ठीक है। कुछ कोशिकाएं मोटी, कुछ कोशिकाएं पतली और कुछ कोशिकाएं बहुत मोटी है, ठीक है। तो जो सबसे मोटी कोशिका होता है उसको बोलते हैं धमनी। क्या बोलते हैं, धमनी बोलते हैं। और धमनी खास करके शुद्ध रक्त का परिवहन कराता है, ठीक है, याद रखिएगा। और धमनी से जो पतला होता है वह होता है शिरा, कौन सा? सीरा। और सीरा से जो पतला होता है उसको बोलते हैं केशिका, ठीक है। और तीनों से क्या होता है, ब्लड का सर्कुलेशन होता है, यानी कि ब्लड का सर्कुलेशन होता है, सॉरी सर्कुलेशन नहीं सर्कुलेशन होता है हमारे पूरे बॉडी में, ठीक है। तो जब ब्लड का सर्कुलेशन होता है इन सभी तीनों के द्वारा, तो कभी कभार क्या होता है कि ब्लड के द्वारा कभी कभार क्या है वैसे रेगुलर होता है, लेकिन किसी परिस्थिति में ऐसी परिस्थिति आ जाती है जिसमें कुछ ज़्यादा होने लगता है, ठीक है। तो क्या होता है, ब्लड का जो होता है इन सभी पर प्रभाव पड़ता है, यानी दबाव पड़ता है। तो धमनी और इसकी जो शाखाएँ होती हैं उन सभी पर क्या होता है, दबाव पड़ता है। और इसी दबाव को हम लोग क्या बोलते हैं, रक्त दबाव, यानी कि ब्लड प्रेशर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्लड प्रेशर। इसी को शॉर्ट फॉर्म में बीपी बोलते हैं, ठीक है। तो ये बीपी को किस यंत्र से मापा जाता है, तो याद रखिएगा बीपी मापने के लिए प्रयोग किया जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर का। किसका, स्फिग्मो, ठीक है, मैनोमीटर, याद रहेगा स्फिग्मोमैनोमीटर। थोड़ा सा लंबा नाम है लेकिन याद रखना पड़ेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, स्फिग्मोमैनोमीटर। अब अगर आपसे पूछ ले कि एक स्वस्थ व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर होता है वह कितना होता है, तो याद रखिएगा एक स्वस्थ व्यक्ति का ब्लड प्रेशर होता है एक सौ बीस बट्टा अस्सी एम एम एच जी, ठीक है। ये 120 क्या है, तो याद रखिएगा 120 जो है ये हो गया आपका सिस्टोलिक प्रेशर, और 80 क्या हो गया, डायस्टोलिक प्रेशर, ठीक है। एम एम हो गया मिलीमीटर और एच जी हो गया पारे का दाब, यानी एक सौ बीस बट्टा अस्सी मिलीमीटर पर पारे का दाब, ठीक है। पूछेगा अगर 120 से अधिक हो गया या 80 से अधिक हो गया तो बोलेंगे बीपी हाई हो गया, यदि इससे कम हो गया तो क्या बोलेंगे, बीपी लो हो गया। तो दोनों इंपॉर्टेंट है। एक स्वस्थ व्यक्ति का बीपी कितना, एक सौ बीस बट्टा अस्सी एम एम एच जी, और बीपी को मापा किससे जाता है, तो स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा। आज का अंतिम प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, पंद्रह प्रश्न इस वीडियो में हम लोग करेंगे। आप लोगों का रिस्पॉन्स के हिसाब से फिर हम क्वेश्चन की क्वांटिटी को आगे बढ़ाएंगे। यदि आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा आता है तो अगले पार्ट में हम लोग क्वेश्चन के क्वान्टिटी को बढ़ा दिया करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि अनुवांशिकी का पिता किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को। किसको कहा जाता है, ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है अनुवांशिकी का पिता? क्योंकि जेनेटिक्स से संबंधित जो रूल है, यानी कि जेनेटिक्स के बारे में सबसे पहला जो प्रयोग किया था वो किन्होंने किया था, ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था। और इन्होंने अपने प्रयोग के लिए किस प्रकार के पौधे का चयन किया था, तो याद रखिएगा बहुत बार पूछा जाता है, इन्होंने अपने अनुवांशिकता से संबंधित प्रयोग के लिए मटर के पौधे का चुनाव किया था, ठीक है। इन्होंने दो प्रयोग किया था, एक किया था एक संकर संकरण, ठीक है, एक संकर संकरण, ठीक है, और एक किया था द्विगुण संकरण। एक क्या किया था, द्विगुण संकरण। तो दोनों का रेशियो भी पूछा जाता है, एक संकर संकरण का एफ वन पीढ़ी का रेशियो, एफ टू पीढ़ी का रेशियो, और द्विगुण संकरण का एफ वन और एफ टू पीढ़ी का जीनोटाइप और फिनोटाइप रेशियो पूछता है।
ठीक है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा, आप लोग यदि तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, तो आप बताइएगा द्विगुण संकरण का जो फिनोटाइप रेशियो होता है वो क्या होता है। ठीक है, आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा इस वीडियो में। और वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और इस तरीके का यदि वीडियो चाहिए तो भी कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में इससे आगे पार्ट को लेकर के। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।